हेलो गाइस, तो आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं फेसबुक के बारे में। अगर आप भी अपने फेसबुक को गाइस डीएक्टिवेट करना चाहते हैं, टेम्पररी डीएक्टिवेट, तो आज की वीडियो के गाइस एंड तक ज़रूर बने रहिएगा, क्योंकि अगर आप एंड तक नहीं बने रहेंगे तो आपको नहीं पता चलेगा कैसे आप अपने फेसबुक को टेम्पररी डीएक्टिवेट कर सकते हैं। तो गाइज़ आज के वीडियो का टॉपिक है how to deactivate my Facebook account. तो गाइज़ अब इसके लिए अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर subscribe करें और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को ज़रूर Like करिएगा। तो इसके लिए चलिए हम अपने फेसबुक को ओपन कर लेते हैं। ये हमारा फेसबुक ओपन हो, हो गया। अब फेसबुक ओपन होने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको जाना है, इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ नीचे आना है। नीचे आने के बाद आपको देखने को मिलता है यहाँ सेटिंग का ऑप्शन, इस पर आप जाना है। यहाँ पे जाने के बाद फिर से आपको सेटिंग पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलता है। तो आपको थोड़ा सा नीचे गाइस आना है। यहाँ पे आपको देखने को मिलता है एक्सेस एंड कंट्रोल, तो आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको कुछ ऐसा इंटरफेस मिलता है, डीएक्टिवेशन एंड डिलीशन। तो आप अगर अपना अकाउंट डीएक्टिवेट करना चाहते हो तो आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे दो इंटरफेस आपको देखने को मिल जाते हैं, एक तो डीएक्टिवेट अकाउंट का और दूसरा डिलीट अकाउंट का। तो गाइज क्या करना है हमको, यहाँ पे आपको यहाँ पे इस पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ नीचे आपको देखने को मिलता है कंटिन्यू टू अकाउंट डीएक्टिवेशन, तो ऐसे इस पर हमें क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ देखने को मिलता है deactivating your Facebook account, this will also deactivate your other profile as well as pages where you are the only admin or person with full control. You can keep your pages activate active by going to the setting for them and adding an ad-, admin or giving someone else. तो यहाँ से आप जैसे ही कंटिन्यू करेंगे तो आपका गाइस फेसबुक, फेसबुक का अकाउंट आपका टेम्पररी डीएक्टिवेट हो जाएगा। तो गाइस ऐसे करके आप अपने डी अपने फेसबुक को डीएक्टिवेट कर सकते हैं। तो गाइस कैसी लगी वीडियो? अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को Like करें और चैनल पे हमारे नए हैं तो चैनल पे चैनल को ज़रूर subscribe करें। Thank you guys.